Hello friends, welcome to my channel Har Har Mahadev जय माँ गौरी। आज मैं आपके साथ में हरियाली तीज की pujan samagri शेयर कर रही हूँ। उम्मीद करती हूँ आपको यह वीडियो पसंद आएगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। हरियाली तीज की पूजा के लिए सबसे पहले हमें चाहिए होती है चौकी। आपके पास जो भी चौकी हो आप ले सकते हैं, आपके पास चौकी ना हो तो आप पटा भी ले सकते हैं। इसके बाद हमें चौकी पर बिछाने के लिए चाहिए होता है लाल कपड़ा। यहाँ पर मैंने लाल कपड़ा पहले ही बिछा लिया है। अब हमें हरियाली तीज की पूजा करने के लिए चाहिए होती है शिव परिवार की फोटो। यदि आपके पास शिव परिवार की फोटो नहीं है तो कोई बात नहीं, आप हरियाली तीज की पूजा में मिट्टी के शिव पार्वती अवश्य बनाइए। हरियाली तीज की पूजा में मिट्टी के शिव पार्वती अवश्य बनाए जाते हैं। यहाँ हमने हरियाली तीज की पूजा करने के लिए मिट्टी के शिव पार्वती कैसे बनाए हैं, इसका वीडियो मैंने अपने चैनल पर पहले ही डाला हुआ है। उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप चेक कर सकते हैं। अब हमने यहाँ पर शिव जी की पूजा करने के लिए लिया है कच्चा दूध, क्योंकि मैंने शिवलिंग बनाई हुई है। यदि आपने शिव जी की मूर्ति बनाई है तो आपको कच्चा दूध लेने की आवश्यकता नहीं है। इसके बाद हमने माता पार्वती के लिए लिया है सुहाग का सामान। हरियाली तीज की पूजा में माता पार्वती को सुहाग का सामान विशेष रूप से भेंट किया जाता है। तो मैंने यहाँ पर सुहाग का सामान लिया है। आपके पास जो भी सुहाग का सामान उपलब्ध हो, जितना भी उपलब्ध हो, आप माता पार्वती को अवश्य भेंट करिएगा। हरियाली तीज की पूजा में हरे रंग का विशेष महत्व होता है, तो आप इस बात का ध्यान रखिएगा कि आप ज़्यादा से ज़्यादा हरी चीज़ें ही माता पार्वती को भेंट करें, जैसे हरी चूड़ियाँ, हरी चुनरी। तो इस चीज़ का आप विशेष ध्यान रखें। यदि आपके पास किसी कारणवश हरे रंग की चूड़ियाँ या फिर चुनरी नहीं है तो आप लाल रंग की भी भेंट कर सकते हैं। अब हमने यहाँ पर तीज माता की पूजा करने के लिए बनाया है कुछ भोग, जिसमें हमने बनाए हैं मीठे पुआ और पूड़ी। इसके अलावा हमने कुछ मिठाई भी रखी है। आपके यहाँ जो भी भोग लगाया जाता हो वही लगाइएगा। तो मैंने यहाँ पर पुआ और पूड़ी बनाई है और कुछ मिठाई रखी है। अब हमने यहाँ पर शिव जी की पूजा करने के लिए लिया है अष्टगंध चंदन। आपके पास जो भी चंदन उपलब्ध हो आप उससे शिव जी की पूजा कर सकते हैं। इसके बाद हमने यहाँ पर माता पार्वती और गणेश भगवान की पूजा करने के लिए ली है रोली। यहाँ पर हमने माता पार्वती का श्रृंगार करने के लिए लिया है आलता। आलता से आप विशेष रूप से माता पार्वती का श्रृंगार करिएगा। इसके बाद हमने माता पार्वती की मांग भरने के लिए यहाँ पर लिया है सिंदूर। अब हमने यहाँ पर लिया है कलावा, जिसको हम भगवान को वस्त्र के रूप में भेंट करेंगे। इसके बाद हमने भगवान जी की पूजा करने के लिए लिया है इत्र। कुछ फल लिए हैं हमने भगवान जी के लिए, आप कोई भी मौसमी फल ले सकते हैं। जल का कलश लिया है, भगवान गणेश की पूजा करने के लिए सुपारी ली है, हल्दी की गांठ ली है, धूप बत्ती ली है, दीपक जलाने के लिए माचिस ली है, पार्वती जी के लिए हमने यहाँ पर चुनरी ली है।
अब हमने यहाँ पर अक्षत लिए हैं भगवान जी की मूर्तियों को आसन देने के लिए। इसके बाद हमने काले तिल लिए हैं शिवलिंग को चढ़ाने के लिए, लौंग का जोड़ा लिया है शिवलिंग को चढ़ाने के लिए। अब हमने यहाँ पर घी का दीपक लिया है पूजा करने के लिए। इसके बाद हमने यहाँ पर आरती के लिए दीपक तैयार किया है, जिसमें हमने एक लौंग का जोड़ा रखा है, कपूर का टुकड़ा रखा है, इलायची रखी है और बतासा रखा है। इससे हम भगवान जी की आरती करेंगे। इसके बाद हमने यहाँ पर फूल की माला ली है, भगवान शिव की पूजा करने के लिए बेलपत्र लिया है, धतूरा लिया है, कुछ पीले फूल लिए हैं, कुछ हमने सफ़ेद फूल लिए हैं, भांग ली है और हमने पूजा में चढ़ाने के लिए कुछ दक्षिणा ली है। दक्षिणा आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये थी मेरी पूजा सामग्री की वीडियो। आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। पसंद आई हो तो लाइक करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर करिएगा। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस करिएगा और कमेंट में जय माता दी अवश्य लिखिएगा। Thank you.